हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम नेशनल पार्क देखने वाले हैं। स्टैटिक जीके का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है और जो ये National Parks देखेंगे स्टेट वाइज देखेंगे, साथ में निमोनिक टेक्निक और ट्रिक के साथ देखेंगे, जिससे कि लॉन्ग टर्म में आपको ये याद रहें, बार बार रिवीजन करने की ज़रूरत ना पड़े और एग्जाम टाइम आप रिकॉल कर पाओ। और देखो, एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, अगर आप अभी mts 2024 टारगेट कर रहे हो तो उसके लिए मैं daily target follow daily target provide करा रहा हूँ Whatsapp Channel पर। नीचे लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, जाकर आप इनरोल कर सक जाके आप उस पर क्लिक करोगे, डायरेक्ट Whatsapp Channel पर रीडायरेक्ट कर दिए जाओगे और वहाँ पर जाके ज्वाइन कर सकते हो। और वहाँ पर गाइडेंस और डेली टारगेट से रिलेटेड चीज़ें मैं डालता हूँ। और साथ ही में हम स्टैटिक जीके को ट्रिक ट्रिक के साथ कवर करते आ रहे हैं और भी मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक करा दिए हैं ट्रिक के साथ। अगर और भी वीडियोस देखनी है आप इस चैनल के PLAYLIST में जाइए, स्टैटिक जीके वाले पोर्शन पर क्लिक करोगे आपको सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी ट्रिक के साथ। और उसकी PLAYLIST की जो लिंक है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से भी आपको मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और देखो, अगर आप mts 2024 टारगेट कर रहे हो तो हम mts के लिए एक इंग्लिश की PYQ series कर रहे हैं, वो ज़रूर फॉलो करना, डेफिनेटली आपके लिए हेल्प करेगी। इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं और हम बात करेंगे सबसे पहले जम्मू कश्मीर के बारे में। जम्मू कश्मीर में हमारे तीन नेशनल पार्क होते हैं। एक है हमारा सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क, जिसको सलीम अली नेशनल पार्क भी बोला जाता है। दूसरा दूसरा है हमारा दच्छीगाम नेशनल पार्क, ठीक है। उसके थर्ड है हमारा किस्तेश्वर नेशनल पार्क। अभी ये हमें याद कैसे करने हैं वो देख लेते हैं। देखो, सिटी फॉरेस्ट, या आप ऐसे याद कर लो कि सलीम नाम का एक लड़का सिटी में रहता है, तो अब चाहे सलीम आ जाए चाहे सिटी आ जाए, याद हो जाएगा। अब सलीम सलीम नाम कैसे याद होगा? देखो, कश्मीर, कश्मीर में ज़्यादातर मुस्लिम्स रहते हैं, तो आप इस तरह से उस चीज़ को रिलेट कर सकते हो, ठीक है। सलीम नाम का एक लड़का है और जो कि कहाँ रहता है, जम्मू कश्मीर के एक सिटी में रहता है, तो वहाँ से याद हो जाएंगी आपको। उसके बाद हमारे दो बचे, एक हमारा बचा किस्तेश्वर और दूसरा बचा हमारा दच्छीगाम। अब ये किस्तेश्वर और दच्छीगाम कैसे याद करना है वो देख लेते हैं। देखो, आपको पता है जम्मू कश्मीर में थोड़ा फायरिंग वगैरह होती रहती है, आतंकवादियों से मुठभेड़ होती रहती है। तो हमें ये कैसे याद करना है कि 10 गांव को शिफ्ट किया गया जो बाउंड्री लाइन पे थे, और एक एक करके किया गया। ऐसा नहीं है मतलब एक गांव जो सबसे पास में था उसे सबसे पहले किया, ऐसे 10 गांव को शिफ्ट किया गया, थोड़ा जो बॉर्डर था उससे दूर, एक एक करके, मतलब किस्त में। ऐसा नहीं है कि एक साथ अलग कर दिया, एक साथ वहाँ से हटा दिए गए, लेकिन 10 गांव जो बाउंड्री के पास थे, बॉर्डर के पास थे, उनको एक एक करके शिफ्ट किया, एक एक करके मतलब किस्त में किया, एक साथ नहीं किस्त में। तो 10 गांव किए तो दच्छीगाम हो गया और किस्तेश्वर से किस्तेश्वर हो गया। क्यों? क्योंकि कश्मीर, जम्मू कश्मीर के बॉर्डर पर लड़ाई, आतंकवादियों का हमला वगैरह ज़्यादा देखने को मिल रहा था, इसलिए उन गाँव को रीलिक्वेट कर दिया गया। तो इस तरह से आप याद कर सकते हो। और देखो, कुछ चीज़ें, कुछ वर्ड्स प्रोनाउंसिएशन लेने में दिक्कत हो सकती है क्योंकि अभी रात के ढाई बज रहा है, ठीक है। तो इस वक्त थोड़ा सा तुम चाहते कुछ और हो बोलना बट निकलता कुछ और है, तो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना। थोड़ा लेट नाइट में ये शूट कर रहा हूँ, सॉरी रिकॉर्ड कर रहे हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं लद्दाख। लद्दाख में एक ही है और मोस्ट इम्पोर्टेंट है, Hemis national park, largest national park है ये आपका। और इसका अगर मैं एरिया की बात करूँ तो 4400 किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है। एक ही है, लार्जेस्ट है, याद करो, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम देख लेते हैं हिमाचल प्रदेश का। हिमाचल प्रदेश के हमारे पांच हैं और पांचों पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। Great Himalaya national park, Simbalbara national park, Indar Kila national park, Pin valley national park और आपका खीर गंगा नेशनल पार्क। अब ये आपको कैसे याद करना है, देखो हिमाचल से आपको हिमाचल से क्या लेनी लेना है, हिमालय। अब पता है हिमालय से, हिमाचल से हिमालय हिमालय ले लिया तो ये तो आपको याद हो ही जाएगा, ग्रेट हिमालय तो हिमाचल प्रदेश। अभी ये कैसे याद करने हैं, बचे हुए चार, तो ये ऐसे याद करने हैं। सिम्बा मूवी देखिए, सिम्बा, सिम्बा ने क्या किया, एक किले पे हमला किया और किले पे हमला करा तो वो उसने वहाँ का जीत लिया। तो वहाँ पर उसने झंडा को क्या कर दिया, अपना झंडा लेके पिन कर दिया, लगा दिया। और उसकी जीत में जब माले में जीत गए तो उसकी जीत में उसने क्या खाया, खीर खाई। तो यहाँ पर सिम्बा से सिम्बलवारा नेशनल पार्क, किला से इंदर किला नेशनल पार्क, पिन से पिन वैली नेशनल पार्क, जीत की खुशी में खीर खाई, खीर गंगा नेशनल पार्क। तो इस तरह से आप पांचों के पांचों नेशनल पार्क याद कर सकते हो। उसके बाद हम देख लेंगे उत्तराखंड के बारे में। तो देखो उत्तराखंड में जो हमारे टोटल नेशनल पार्क्स हैं और पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से सभी इम्पोर्टेंट हैं। Nanda Devi national park, Govind Pashu Vihar national park, Rajaji national park, valley of flower national park, Jim Corbett national park. अब देखो जिम कॉर्बेट के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, जो आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है उसको हेली नेशनल पार्क बोला जाता था। 1936 में ये नेशनल पार्क बनाया गया था और ये इंडिया का फर्स्ट नेशनल पार्क था। इसका इसको रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से भी जाना गया है। तो ये तीनों नाम याद रखना, जिम कॉर्बेट हो, हेली नेशनल पार्क हो या रामगंगा नेशनल पार्क हो, एक ही बात है। और ये उत्तराखंड में सबसे पहला नेशनल पार्क है भारत का और 1936 में बनाया गया है। ये बात आपको पता होनी चाहिए। अब हमको ये रिमेनिंग वंस कैसे याद करने हैं, जैसे देखो उत्तराखंड एक रिलीजियस फीलिंग आती है उत्तराखंड में, आपके केदार चार धाम है बेसिकली, केदारनाथ, बद्रीनाथ, आपका यमुनोत्री, गंगोत्री, गंगोत्री, ठीक है, चारों धाम आपके उत्तराखंड में। तो यहाँ से आप कैसे याद कर सकते हो, यहाँ से आप ऐसे भी याद कर सकते हो कि नंदा देवी और आपका गोविंद पशु विहार, ठीक है, ये गोविंद थोड़ा भगवान से रिलेटेड है, नंदा देवी भगवान से रिलेटेड है, उत्तराखंड थोड़ा रिलीजियस प्लेस है, इस तरह से आप बोल सकते हो इसको। तो इस तरह से आप थोड़ा सा रिलेट करके पढ़ सकते हो। उसके बाद राजा जी ने फूल मंगाए, राजा जी ने फूल मंगाए। अब ये बताओ फूल कहाँ मिलेंगे, फूल कहाँ मिलेंगे? पहाड़ों में मिलेंगे। उत्तरा और पहाड़ कहाँ है? उत्तराखंड में है, वैली ऑफ फ्लावर, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हो या ऐसे भी याद कर सकते हो कि जो उत्तराधिकारी, जैसे जो उत्तराधिकारी होता है किसी का, वो उत्तराधिकारी ही राज करेगा। अब जैसे राजा का उत्तराधिकारी उसका बेटा होता है तो वही राज करेगा, उत्तराधिकारी और राजा, तो इस तरह से भी आप याद कर सकते हो। और वैली ऑफ फ्लावर, फ्लावर ज़्यादातर वैली ऑफ फ्लावर पहाड़ों में ही होती हैं, तो वहाँ से इस तरह से आप थोड़ा सा रिलेट कर सकते हो। उसके बाद यूपी देख लेते हैं। यूपी का है दुधवा नेशनल पार्क। अभी ये कैसे याद करना है यूपी का दुधवा नेशनल पार्क, तो देखो यूपी का जो दुधवा नेशनल पार्क है ना, अब आपको देखने को देखना कि यूपी में जो है काउज, बफेलोज, एनिमल्स ज़्यादा होते हैं, जो बेसिकली जैसे काउज वगैरह एक मिल्क स्टेट बोल सकते हो यूपी को, मिल्क का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है यूपी में। तो आपका जो दुधवा, यूपी से आप क्या याद रख सकते हो कि दूध ज़्यादा होता है यूपी में, इसलिए दुधवा नेशनल पार्क कहाँ है? यूपी में। इस तरह से याद कर सकते हो। उसके बाद है आपका बिहार। बिहार में आपका एक है वाल्मीकि नेशनल पार्क। वाल्मीकि देखो, वाल्मीकि पहले कम बुद्धिमान थे लेकिन बाद में बहुत बुद्धिमान हो गए थे, ठीक है। पूरी रामायण की रचयिता रचना की थी वाल्मीकि ने, तो बहुत बुद्धिमान थे। और बिहार के लोग बहुत बुद्धिमान होते हैं, चाहे शुरुआत में पढ़ने में कैसे भी हों, लेकिन जैसे जैसे मैच्योर होते जाते हैं वैसे वैसे बहुत ज़्यादा मतलब पढ़ते जाते हैं और इस चीज़ों का जो उनका सर्कमस्टांसेस होता है, चाहे वो कितने भी हालात ख़राब हैं फिर भी बहुत मेहनत करके बहुत, वहाँ जितने मैच्योर होंगे उतने ज़्यादा पढ़ते जाएंगे। ऐसी वाल्मीकि पहले कम मैच्योर थे, फिर बाद में जब उन्हें मैच्योरिटी आई, समझ आई बात है, तो उनके अंदर बुद्धि आई, उन्होंने पूरे रामायण की रचे रचना कर दी थी। तो बुद्धि, तो वाल्मीकि में बाद में बुद्धि आई थी, ठीक है, या वाल्मीकि ऐसे बोल सकते हो बहुत बुद्धिमान थे। और बिहार के लोग भी काफ़ी बुद्धिमान होते हैं। आज के टाइम में आप टॉप आईएएस उठा के देखो, उनमें से बहुत सारे आपको बिहार के मिल जाएंगे। तो इस तरह से आप याद कर सकते हो। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आ जाता है झारखंड। अभी झारखंड का कैसे करना है, देखो बैट किससे बनता है? लकड़ी से बनता है। अब बच्चे बैट क्या है, जो झाड़ी फाड़ी की लकड़ी होती है उनसे ही बना लेते हैं। तो आप उनसे बोल लो कि बेटा बैट ना झाड़ियों से नहीं बनता, बैट लकड़ी से बनता है, पेड़ से बनता है। तो इस तरह से आप याद कर सकते हो।
ठीक है, या ऐसे याद कर सकते हो कि आप जब छोटे होंगे तो आप जब क्रिकेट खेल के घर जाते होंगे तो पापा मारते होंगे कि बेटा आपका बैट फैट तोड़ देते हैं। मतलब बहुत सारे घर के फैमिली मेम्बर्स मैंने तो ऐसे देखे थे कि बच्चे का बैट लाए और तोड़ दिया, मतलब बच्चा खेल के आया, गुस्सा आ गई, बैट तोड़ दिया। कभी-कभी तो उसी अपने बच्चे पे ही इतनी तेज़ बैट मारा कि टूट गया। तो कुछ लोग क्या करते थे कि उसे दुबका जाते थे झाड़ियों में इधर उधर, तो जो बैट है वो आप अपना झाड़ी में दुबका के तब जाते थे घर। तो इस तरह से भी आपको रिलेट कर सकते हो उस चीज़ को। उसके बाद हम बात करेंगे वेस्ट बंगाल की। वेस्ट बंगाल के सिक्स हैं और जो कि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सुंदरबन नेशनल पार्क, इसकी तो मैं शायद कोई ट्रिक भी ना बताऊं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है Sundarban national park. Singalila national park, Gorumara national park, Neora valley national park, Buxa national park, Jaldapara national park. अब देखो वेस्ट बंगाल के लोग कैसे होते हैं, मन के बहुत सुंदर होते हैं वेस्ट, वेस्ट बंगाल के लोग, तो सुंदरबन नेशनल पार्क। वेस्ट बंगाल के लोग गाना भी बहुत अच्छा गाते हैं, सिंगालीला, सिंग, सिंगिंग बहुत अच्छी करते हैं, गाना बहुत अच्छे गाते हैं। और देखो वेस्ट बंगाल का क्या फेमस है, रसगुल्ला, रसगुल्ला, ठीक है। तो रसगुल्ला से आपने रसगुल्ला एक ही बार में पूरा गुल, जो गुल्ला है रसगुल्ला एक बार में खाया पूरा, तो गोरुमारा नेशनल पार्क ऐसे याद हो गया। उसके बाद जल्दपारा, वेस्ट बंगाल के लोगों का ना पारा बहुत जल्दी चढ़ जाता है, क्यों? क्योंकि वो बॉक्सिंग में बहुत अच्छे होते हैं, तो बुक्सा नेशनल पार्क, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हो। और भैया वेस्ट बंगाल के लोगों से पंगा मत लेना, ना रे ना, वेस्ट बंगाल के लोगों से पंगा मत लेना, ना रे ना, ना रे न्यूरा वैली नेशनल पार्क, इस तरह से आप याद कर सकते हो। उसके बाद है आपका उड़ीसा। उड़ीसा के दो नेशनल पार्क हैं, एक भीतरकनिका नेशनल पार्क है, एक सिमलीपाल नेशनल पार्क है, ठीक है। दोनों आपको कैसे याद करना है, भीतरकनिका नेशनल पार्क और सिमलीपाल नेशनल पार्क, कि जैसे जब देखो आपको ठंड लगती है ना, आप ऐसे भीतर को सिकुड़ते जाते हो, ऐसे सिकुड़ते जाते हो, तो कोई इंसान आपसे कह रहा है भाई क्या यार तुम भीतर सिंपली तुम क्या करो, बोले यार पता नहीं क्या करूँ, ठंड लग रही है, समझ में नहीं आ रहा क्या कह रहा हूँ, क्या करूँ। तो सामने वाला इंसान आपसे बोला आप सिंपली कुछ मत करो, सिंपली आप कुछ मत करो, कुछ ओढ़ लो, कंबल ओढ़ लो, और कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिंपली ओढ़ लो। सिंपली से सिमलीपाल, भीतरकनिका से मैंने बता ही दिया, और ओढ़ ले से उड़ीसा, इस तरह से आप याद कर सकते हो। उसके बाद है हमारा राजस्थान। राजस्थान के हमारे पांच नेशनल पार्क हैं, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से जैसा कि मैं बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट है। Desert national park, Ranthambore national park, Sariska national park, Keoladeo national park, Mukundra hills national park, ठीक है। ये सारे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। Desert national park, Ranthambore national park, Sariska national park, काय Keoladeo national park, Mukundra hills national park. अभी ये हमें याद कैसे करने हैं ये एक बार मैं आपको बता देता हूँ। देखो राजस्थान में डेजर्ट होता है तो ये तो बहुत आसान से याद हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आप डेजर्ट में सारे दिन घूमोगे तो आपका जो मुख है ना, मुख चेहरा, वो कैसा हो जाएगा, काला हो जाएगा। तो मुख से मुकुंदर हिल्स, काला हो जाएगा से क्यूलादियो नेशनल पार्क, सारा दिन से सरिस्का नेशनल पार्क, ठीक है। तो इस तरह से आप याद कर सकते हो, रणथंभौर डायरेक्ट से याद कर लेना। उसके बाद है हमारा गुजरात। गुजरात में चार नेशनल पार्क हैं, Gir national park, Vansda national park, Velavadar black buck national park और मरीन नेशनल पार्क, ठीक है। Marine national park first marine national park था, ठीक है। अभी आपको कमेंट करके ये बताना है कि total national total marine national park कितने हैं, ठीक है। आपको कमेंट करके बताना टोटल मरीन नेशनल पार्क कितने हैं, ठीक है। तो हमारा जो फर्स्ट मरीन नेशनल पार्क था उसका मरीन नेशनल पार्क ही नाम था और ये गुजरात में था, ठीक है। उसके बाद हम जैसा कि देख रहे हैं Gir national park, Vansda national park और ब्लैक बक नेशनल पार्क, ये कैसे याद करना है। ब्लैक बक को गिरा कर मार दिया, उसका वंश खत्म कर दिया। ब्लैक बक को गिरा कर मार दिया, उसका वंश खत्म कर दिया। तो देखो ब्लैक बक को, तो ब्लैक बक गिरा के मारा, गिर नेशनल पार्क, बंसदा से वंश खत्म कर दिया। इस तरह से आप इसे याद कर सकते हो। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा मध्य प्रदेश, मोस्ट इंपोर्टेंट है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। क्यों? मध्य प्रदेश के बारे में एक चीज़ और याद रखना कि मध्य प्रदेश एक ऐसी स्टेट है जहाँ पर maximum number of national park हैं। मध्य प्रदेश में आपके मैक्सिमम नंबर ऑफ क्या है, नेशनल पार्क हैं। एक है आपका कान्हा नेशनल पार्क, एक है आपका बांधवगढ़ नेशनल पार्क, एक है आपका माधव नेशनल पार्क, एक है आपका संजय नेशनल पार्क, एक है आपका वन विहार नेशनल पार्क, एक है आपका पन्ना नेशनल पार्क, एक है आपका सतपुरा नेशनल पार्क, एक है आपका पेंच नेशनल पार्क, एक है आपका फॉजिल्स नेशनल पार्क, एक है आपका डायनासोर नेशनल पार्क, एक है आपका Palpur Kuno national park. Total आपने ग्यारह देखे हैं। अब ये याद कैसे करने हैं, तो देखो एक सेकेंड थोड़ा सा रफ कर लेते हैं जिससे कि थोड़ा सही दिखे ना। ये हो भी रहा है रफ, नहीं हो रहा है, एक सेकेंड, ठीक है। अब देखो जितने भी कान्हा के नाम से हैं वो आपके सारे मध्य प्रदेश में। एक ट्रिक तो ये लगा लो, जैसे देखो मध्य प्रदेश माधव, माधव, माधव कृष्ण भगवान को बोला जाता है। मध्य प्रदेश से माधव याद कर लो तो माधव याद हो गया, माधव कृष्ण भगवान को बोला जाता है कान्हा, और माधव से ही एक बांधवगढ़ थोड़ा मिलता जुलता है तो ये हो जाएगा। उसके बाद तीन पीसे हैं, पन्ना, पेंच और पालपुर, ऐसे याद कर लो, ठीक है। उसके बाद मध्य प्रदेश में आपको पता है सबसे ज़्यादा वन है, फॉरेस्ट कहाँ पर है सबसे ज़्यादा आपका मध्य प्रदेश में, तो वन बिहार नेशनल पार्क, ऐसे याद हो गया। उसके बाद सतपुड़ा रेंज कहाँ पर है, सतपुड़ा रेंज आपकी मध्य प्रदेश में, तो सतपुड़ा नेशनल पार्क आपको ऐसे याद हो गया। उसके बाद ठीक है फॉजिल्स और डायनासोर, ये डायरेक्ट याद कर लेना, ठीक है, बिना ट्रिक के। उसके बाद बचा संजय नेशनल पार्क, ठीक है, संजय नेशनल पार्क ऐसे याद कर लेना, ठीक है, ऐसे याद कर लेना। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के तीन नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट जो कि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से, Indravati national park, Kanger valley national park, Guru Ghasidas national park. अब ये याद कैसे करना है कि एक इंद्रावती है वो छत्तीस बीघा लंबे पार्क में, छत्तीस बीघा लंबे पार्क में घूमने गई और उनको कंकड़ लग गया। ऐसे याद करो कि इंद्रावती छत्तीस बीघा लंबे पार्क में घूमने गई थी और घास पे चल रही थी और घास में भी उनके कंकड़ लग गया, ठीक है। इंद्रावती छत्तीस बीघा, छत्तीस बीघा से छत्तीसगढ़, ठीक है, और इंद्रावती से इंद्रावती हो ही गया। घा घास पे चल रही थी गुरु घासीदास नेशनल पार्क, फिर भी कंकड़ लग गया, कंगर वैली नेशनल पार्क। इस तरह से आप छत्तीसगढ़ के नेशनल पार्क याद कर सकते हो। उसके बाद है असम। असम के पांच हैं, Dibru Saikhowa national park, Kaziranga national park, Manas national park, Nameri national park, Rajiv Gandhi orange national park. अब देखो डिब्रू साइखोवा, देखो मानव, इसे याद करो मानव से कि अगर आपकी कोई चीज़ जब खो जाती है, आप आसमान की तरफ देखते हो ना कि हे भगवान यार मेरी वो चीज़ मिल जाए, वो खो गई है मेरी, आप किधर आसमान की तरफ देख के बोल रहे हो, आपकी कोई चीज़ खो गई है, ठीक है। तो साइखोवा से आसमान, आसमान से असम। काजीरंगा बहुत फेमस नेशनल पार्क है और ये वन हॉर्न्ड राइनासोर के लिए फेमस है, तो ये आपको पता होनी चाहिए। मानस नेशनल पार्क, मानव, मानव का जब कुछ खो जाता है तो किधर देखता है, आसमान की तरफ कि मेरा ये मिल जाए, तो वहाँ से हो गया। और सपोज तुम में तुम्हारे दोस्त में लड़ाई हो रही है, वो बोल रहा है ऐसा होगा, तुम बोल रहे हो ऐसा होगा, तो आप बोल रहे हो कि देखो ना तो मेरी, ना मेरी होगी ना तेरी होगी, ना मेरी, ना मेरी नेशनल पार्क, ना तेरी, ऊपर वाला चाहेगा उसकी मर्जी होगी वही होगा, मतलब आसमान वाला चाहेगा, आसमान से ऊपर वाले से आसमान, आसमान से असम, और ना मेरी ना तेरी ना मेरी नेशनल पार्क, ऐसे याद करते हो। Rajiv Gandhi national park, Rajiv Gandhi orange national park, और ऑरेंज आ रहा है, आसमान का कलर कभी कभी कैसा होता है, ऑरेंज, तो इस तरह से याद कर सकते हो। उसके बाद सिक्किम, एक ही नेशनल पार्क है, कंचनजंगा नेशनल पार्क, याद रखना, ठीक है। आ, ऐसे भी याद कर सकते हो कि एक कंचन नाम की लड़की है, छोटी सी बच्ची, वो आपसे सिक्के मांगती रहती है, आपके घर में आपकी भाई की, भाई की बेटी, बहन की बेटी, किसी की बेटी है, कंचन नाम है, और वो आपसे सिक्के मांगती रहती है, तो कंचनजंगा सिक्किम, इस तरह से याद कर लेना।
उसके बाद है मणिपुर। मणिपुर में एक ही नेशनल पार्क है, केवल लैम लामजाओ नेशनल पार्क, और ये भारत का ओनली फ्लोटिंग पार्क है, मतलब ये तैरता हुआ एक तरह से पार्क है, ठीक है। और ये किस लेक पर बना हुआ है? लोकटक लेक पर बना हुआ है, ये आपको पता होना चाहिए। और आ, ऐसे याद कर सकते हो, वैसे तो देखो याद कर एक ही है और इम्पोर्टेंट फैक्ट भी है इसके बारे में, वैसे याद कर लेना, या आप ऐसे याद कर लेना कि केवल मनी होगी तुम पर तभी तुम फ्लोट कर सकते हो। भाई फ्लोटिंग करने के लिए भी इंस्ट्रूमेंट चाहिए, उसके लिए आपको मनी लगेगी, तो इस तरह से आप याद कर सकते हो। उसके बाद हम महाराष्ट्र देख लेते हैं। Chandoli national park, Gugamai national park, Tadoba national park, Navegaon national park, Sanjeev Gandhi national park. अब ये कैसे होगा, देखो चंदौली से चांद तारे ले लो, चांद तारे किस, चांद तारे जमीन, ये सब पे किसने गाने बनाए, मूवी बनाई, मुंबई में बने, तो महाराष्ट्र ऐसे याद कर लो। भाई देखो मुंबई आओ महाराष्ट्र आओ, आपकी कोई नहीं सुनेगा इधर, ठीक है, सब गूंगे हो जाएंगे, आपकी कोई देखभाल नहीं करना, आपको खुद अपना देखभाल करना है। सब लोग यहाँ बिजी हैं तो कोई आपका सुनने वाला नहीं है, सब गूंगे हैं। इस तरह से थोड़ा सा कोरिलेट करके आप याद कर सकते हो। नबेगांव, नबेगांव एक जगह का नाम है, ऐसे याद कर सकते हो। Sanjay Gandhi national park, Sanjay Gandhi national park देखो बोरीवली में है, महाराष्ट्र में, और ये national park most visited national park है, क्योंकि देखो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा विजिटर्स हैं, सबसे ज़्यादा लोग हैं, वो यहाँ जाते हैं, इस नेशनल पार्क को विजिट विजिट करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद है आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के तीन नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट हैं, Shri Venkateswara national park, Rajiv Gandhi national park, Papikonda national park. अभी ये कैसे याद करना है कि देखो किसी अंधे से को अगर आप परेशान करोगे ना, अंधे व्यक्ति को, तो पाप पड़ेगा, ऐसे याद कर लेना। राजीव गांधी जो थे ना, वो अंधे व्यक्तियों की बहुत हेल्प करते थे, इस तरह से याद कर लेना। और देखो कोई अंधा इंसान होगा तो वो कहेगा श्री हे वेंकटेश्वर भगवान मेरे को रोशनी दे दो, तो इस तरह से आप ये तीनों याद कर लेना। उसके बाद है कर्नाटक। देखो कर्नाटक के पांच नेशनल पार्क हैं, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से पांचों इंपॉर्टेंट है, अभी दो मिनट में याद करा दूंगा। Anshi national park, Bannerghatta Bandipur national park, Bannerghatta national park, Kudremukh national park और नगरहोल नेशनल पार्क। थोड़ा सा हो सकता है कि ब्लर सा दिख रहा हो। अंशी नेशनल पार्क, अंशी, ये अंशी की स्पेलिंग है, ठीक है, अंशी नेशनल पार्क। तो अंशी नेशनल पार्क का मतलब है आपका कि देखो इसे कैसे याद करते हैं कि लोगों को थोड़ी सी अंश भर, थोड़ी सी अंश भर विक्ट्री मिल जाती है तो नाटक करने लग जाते हैं, बहुत कुछ दिखाने लग जाते हैं, अरे हम पे तो ये अंश भर थोड़ा सा पैसा आ जाता है तो नाटक करने लग जाते हैं, इस तरह से कि मैं तो ये नहीं खाता, मैं तो वो नहीं खाता, मैं तो स्ट्रीट फूड नहीं खाता, मैं तो बहुत स्टैंडर्ड फूड खाता हूँ। थोड़ा सा पैसा आया नहीं, अंश भर पैसा आया नहीं और नाटक करने लग जाते हैं। तो अंशी नेशनल पार्क ऐसे याद कर सकते हो। कर्नाटका को हम रिलेट करेंगे नाटक से। बंदीपुर, अब देखो कोई बंदीपुर, देखो बंदीपुर लिख दे रहा हूँ अगर आपको कम दिख रहा है तो, B A N D I P U R, Bandipur national park कैसे याद करना है कि जब बंदी को ले जाओगे ना, बंदी बना के ले जाती है पुलिस, तो बंदी बहुत नाटक करता है, मैंने ये अपराध नहीं किया, मैंने ये वो नहीं किया, तो पुलिस वाले कहते हैं भाई ये नाटक बंद कर, बाद में कोर्ट में जाके बताइयो। तो इस तरह से याद कर सकते हैं। बनेर घट्टा बैनर, बैनर पर लोग बाग देखना फोटो खिंचवाएंगे तो बहुत नाटक करेंगे, अरे मेरा ऐसे फोटो नहीं वैसे खींचो, ऐसे नहीं वैसे खींचो, तो बनेर घट्टा नेशनल पार्क ऐसे याद करना है। कुद्रेमुख, आप किसी से बोलो अरे कुद्रेमुख ज़्यादा नाटक मत कर, तो इस तरह से याद कर सकते हो। नगर होल, आप बहुत सारे लोगों को होता है ना कि कहीं भी बैठ जाएं होल करते रहेंगे, छेद करते रहेंगे, गद किसी की बाइक की गद्दी फाड़ देंगे, कभी किसी का कुछ कर देंगे, तो आप ऐसे बोलोगे भाई क्या तुम यार ये मेरी पूरी जैसे तुमने नाटक कर रखा है, जहाँ देखो वहाँ आप छेद कर देते हो, तो इस तरह से याद कर लेना। उसके बाद हमारा आ जाता है केरल। केरल में हमारे छः इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं, ठीक है। एक है हमारा अनामुडी नेशनल पार्क, एक है हमारा माठी केटन सो Anamudi Shola national park, Mathikettan Shola national park, Pampadum national Shola national park, Eravikulam national park, Periyar national park, Silent Valley national park. अभी ये कैसे याद करना है, देखो जहाँ सोलह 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 आए वो केरल होगा, पहले तो ये ट्रिक याद रख लो। दूसरा, जैसे आप करेला खाओगे ना, केरल को रिलेट करेंगे हम करेला से, जैसे आप करेला खाओगे आपका कैसा करता है अराबी कुल्लम, जैसे आप कुल्ला कर दो करेला, क्योंकि बहुत कड़वा होता है, करेला खाने के बाद कैसा मन करता है कुल्ला करने का, अराबी कुल्लम के तुरंत अभी ऐसा लगता है जैसे कुल्ला कर दो, पानी पीने का मन करता है, और जब थोड़ा सा तुम कुल्ला कर देते हो, पानी पी लेते हो, तब थोड़ा तुम्हें साइलेंट, थोड़ा सा रिलीफ महसूस होता है, थोड़ा साइलेंट महसूस होता है, थोड़ा रिलीफ महसूस होता है, तो साइलेंट वैली नेशनल पार्क ऐसे याद कर सकते हो। उसके बाद है Tamil Nadu, Guindy national park, Gulf of Mannar national park, Indira Gandhi national park, Mudumalai national park, Mukurthi national park. देखो तमिलनाडु के लोग लुंगी ज़्यादा पहनते हैं तो मुकुर्ती लुंगी थोड़ा सा को रिलेट कर रहा है, ऐसे याद कर लेना। गुंडी, ये चेन्नई एक्सप्रेस एक मूवी आई थी उसमें यूज किया गया था, ठीक है, उस तरह से याद कर सकते हैं। गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है, ये डायरेक्ट याद कर लेना, इंदिरा गांधी डायरेक्ट याद कर लेना, मधुमलाई डायरेक्ट याद कर लेना। आज का लास्ट रह गया है अंडमान एंड निकोबार, काफ़ी नेशनल पार्क हैं, बहुत जल्दी याद कर लेंगे हम। Campbell national park, Galathea national park, Middle Button national park, South Button national park, North Button national park, Saddle Peak national park, Mahatma Gandhi marine national park, Rani Jhansi marine national park. अब ये याद कैसे करना है, देखो जितने भी तुम्हें अंग्रेजी नाम दिख रहे हैं ना यहाँ तक, जितने भी अंग्रेजी अभी तक हम ऊपर से देखते आना, कोई अंग्रेजी नाम देखा नहीं देखा, जितने भी अंग्रेजी नाम है वो सारे अंडमान निकोबार में हैं। और देखो एक चीज़ ध्यान रखना, ये जो आपका साउथ बटन नेशनल पार्क है ना, ये सबसे छोटा नेशनल पार्क है, ये चीज़ याद रखना। और देखो बस ये किसी के नाम पे, महात्मा गांधी और रानी झांसी, देखो इंदिरा गांधी, राजीव गांधी ये देखे, लेकिन तुमने किसी उस लीडर के नाम पे नहीं देखे होंगे जो इसने देश के लिए आज़ादी के लिए लड़े थे, चाहे वो रानी झांसी बाई हो, महात्मा गांधी हो। इनका अंड जो लीडर देश की आज़ादी के लिए लड़े, उनका सिर्फ अंडमान निकोबार में जिक्र है, नहीं तो इंदिरा गांधी, ये तो सारे पॉलिटिकल लीडर हैं, इंदिरा गांधी हैं, राजीव गांधी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो महात्मा गांधी हैं और जो रानी झांसी मरीन नेशनल पार्क हैं, ये तुम्हारी कहाँ पर है, अंडमान एंड निकोबार में है। साउथ बटन आपका देखो, साउथ बटन हो, मिडिल बटन हो, नॉर्थ, नॉर्थ बटन हो, ये आपके मैंने बताया इंग्लिश नेम है, और ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक है, बटन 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 आपके अंडमान निकोबार में आ रहा है। सैडल पीक अंडमान की एक पीक है, तो सैडल पीक नेशनल पार्क ऐसे याद कर सकते हो, ठीक है। कंपवेल और गैलाथिया एक इंग्लिश के नाम लग रहे हैं, ऐसे याद कर सकते हो। ये टोटल नेशनल पार्क देखे, इतने नेशनल पार्क पढ़ लो, अलग से कुछ भी नहीं पढ़ना। वीडियो अच्छी लगी है लाइक कर देना, और नेक्स्ट लेक्चर के लिए आपकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके उसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर लो। मैंने PLAYLIST भी बना दी है, जाके आप PLAYLIST में और वीडियो चेकआउट कर सकते हो। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना।